Hello guys, welcome back to my channel. दोस्तों आज हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे बेस्ट थ्री ETF बताएंगे जिनके अंदर इन्वेस्ट करने से आपकी कैपिटल काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रोथ करेगी, ठीक है ना। लेकिन हम सबसे पहले ये जानेंगे कि etf में वाकई में हमें रिटर्न्स मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं, यानी कि म्यूचुअल फंड से ज़्यादा रिटर्न मिलते हैं नहीं मिलते हैं, इसमें कितनी सच्चाई है, इस चीज़ को सबसे पहले जानेंगे और कैलकुलेशन करके जानेंगे हमारी वेल्थ कितनी हो जाती अगर हम पर्टिकुलर etf के अंदर पैसा इन्वेस्ट करें तो। और साथ में etf में इन्वेस्ट करने का बेहतर तरीका क्या होता है हमें मालूम पड़ेगा कि मान लीजिए ये तीन तीन best etf हैं, लेकिन इसके अंदर हमें इन्वेस्ट कैसे करना है उस चीज़ के बारे में भी जानेंगे इस वीडियो के अंदर। यानी कि वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, इसलिए आप जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जल्दी से अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दीजिए, जिससे कि वो लोग भी etf का लाभ उठा पाएँ और etf से पैसा बना पाएँ, ठीक है ना। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहली बात हम ये करते हैं कि हम सबसे पहले तो यहाँ पे स्क्रीन को रिकॉर्डिंग पे लगा देते हैं, जिससे कि आप प्रॉपर तरीके से चीज़ों को समझ पाएँ, देख पाएँ, महसूस कर पाएँ कि etf से पैसा बनता है कि नहीं बनता है। आपको लाइव बता रहा हूँ मैं इस वीडियो के अंदर कि आप देखेंगे कि इसके अंदर C P S E E T F है, C P S E E T F है और इसके अंदर पिछले एक साल के अंदर आप देखेंगे कि आपको एक सौ सोलह दशमलव वन फोर का पॉइंट फोर का आपको क्या मिला है, रिटर्न मिला है इसके अंदर। यानी कि इसके अंदर आपको रिटर्न काफ़ी बेहतरीन मिले हैं। और पिछले पाँच साल की बात कर लेंगे आप तो दो सौ पैंतीस परसेंट का रिटर्न मिला है इसके अंदर। यानी कि आप अगर आपने इसके अंदर पचास हज़ार रुपये लगा दिए होते तो मान लीजिए हमारी वेल्थ कितनी हो जाती, आप इस चीज़ को देख सकते हैं। यानी कि आपने अगर एक साल पहले पचास हज़ार रुपये लगा दिए होते तो आपकी वेल्थ हो जाती एक साल के अंदर। जरा कैलकुलेशन हम कर लेते हैं, एक साल के अंदर हमारी वेल्थ कितनी हो जाती, कैलकुलेशन कर लेते हैं, ठीक है ना। और हमारा रिटर्न कितना मिल रहा है हमें, एक सौ सोलह के करीब मिला है रिटर्न हमें। तो यहाँ पे एक सौ सोलह डाल देंगे, एक सौ साठ डाल देंगे, सोलह डाल देंगे, तो आप देख सकते हैं कि आपको वेल्थ का कितना हुआ, आपको अट्ठावन हज़ार रुपये का आपको फायदा हुआ है एक साल के अंदर। कितना, पचास हज़ार रुपये लगा दिए तो टोटल वेल्थ आपकी कितनी हो जाएगी, एक लाख आठ हज़ार की वेल्थ हो जाएगी आपकी, ठीक है। अगर मान लीजिए आपने इसको अगर एक लाख रुपये लगा दिया होता, ठीक है, एक लाख रुपए लगा दिया होता तो आपके दो लाख सोलह हजार की आपकी वेल्थ हो चुकी होती इस etf के अंदर। यानी कि आप इसके मतलब ये तो समझ गए कि हाँ etf के अंदर पैसा बनता है। अब बात ये आती है भैया कि हमें म्यूचुअल फंड में तो हमारी एस I P चल रही है, म्यूचुअल फंड में हमारा लमसम भी चल रहा है, अब etf में इन्वेस्ट करने के लिए पैसा कहाँ से लाएं, या etf में पैसा लगाना है मान लीजिए, तो क्या मैं एस I P को बंद कर दूं, लमसम को बंद कर दूं इधर, जिससे कि मैं etf में पैसा लगाऊं? तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है ना। देखिए हमें क्या करना होता है कि जो हमारी एस I P चल रही है, लमसम चल रहा है, चलने दीजिए, उसको छेड़ना नहीं है, उसको भी चलने दीजिए। कोई चीज़ मार्केट में अच्छी आ जाती है तो उसका मतलब ये नहीं होता है कि आप सारा पैसा लेकर के इधर डाल दीजिए, ठीक है। जो चल रहा है उसको चलने दीजिए। आपको क्या करना है कि जो आपके पास सरप्लस पैसा है, जो आपके पास एक्स्ट्रा इनकम है, या उस इनकम का कुछ हिस्सा आप क्या कर सकते हैं, etf के अंदर लगा सकते हैं। और आप लॉन्ग टर्म के लिए लगा के रखेंगे तो आपकी वेल्थ काफ़ी अच्छी हो जाएगी। आप ये मान के चलिए कि हम जो etf के अंदर पैसा लगा रहे हैं ये बेसिकली, हालांकि आप एक साल, दो साल, तीन साल लगा सकते हैं, वैसे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पाँच साल, दस साल, बीस साल के लिए लगा के रखते हैं तो आपकी वेल्थ काफ़ी अच्छी हो जाती है।
अब हम ये बात कर लेते हैं कि भैया इनमें जब हम डिफरेंस की बात कर लेते हैं कि बेसिकली इनमें डिफरेंस क्या होता है कि हमें पैसा किसके अंदर लगा रहे हैं बाय the way, तो डिफरेंस क्या है, यानी कि म्यूचुअल फंड के अंदर हम पैसा लगा रहे हैं तो वहाँ पे क्या डिफरेंस है, और अगर हम यहाँ पैसा लगा रहे हैं etf के अंदर तो डिफरेंस क्या है, इस चीज़ की बात कर लेते हैं। तो देखिए दोनों के अंदर एक जो मेजर डिफरेंस है उनकी हम बात कर लेते हैं। तो मेजर डिफरेंस में से सबसे पहले डिफरेंस जो आता है वो देखिए लिख लेते हैं, पहले म्यूचुअल फंड लिख लेते हैं एक तरफ और इधर लिख लेते हैं हम लोग etf. तो देखिए सबसे पहला जो डिफरेंस होता है वो होता है आपका एक्सपेंस रेशियो। एक्सपेंस रेशियो का जो डिफरेंस होता है वो आपका मेन डिफरेंस होता है। एक्सपेंस रेशियो का दोनों के केसेस की बात करें तो यहाँ पे जो म्यूचुअल फंड होते हैं या म्यूचुअल फंड को हम जब कंपेयर कर रहे हैं etf से या फिर हम etf को हम इंडेक्स फंड से कंपेयर करें तो कि दोनों में डिफरेंस क्या होता है कि अगर म्यूचुअल इसके अंदर म्यूचुअल फंड के अंदर आप देखें बात करेंगे तो हमारा एक तो इंडेक्स फंड होता है, ठीक है, index fund versus mutual fund. अगर आप इंडेक्स फंड की एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो यहाँ पे पॉइंट फोर या एक second point two three percent या पॉइंट थ्री परसेंट आपका इतना एक्सपेंस रेशियो लगता है। म्यूचुअल फंड की बात करेंगे तो आपका यहाँ पे लगेगा zero point seven, zero point nine eight इतना परसेंट आपका म्यूचुअल फंड के अंदर लगता है। लेकिन etf के अंदर जो एक्सपेंस रेशियो लगता है वो आपका मात्र लगता है zero point zero five percent, करीब इतना एक्सपेंस रेशियो लगता है, point zero four, point zero three इतना परसेंट एक्सपेंस रेशियो लगता है। यानी कि यहाँ पे हमारा क्या रहता है, एक्सपेंस रेशियो काफी कम होता है, ठीक है। इसके अलावा बात कर लेते हैं ट्रेडेबल, यानी कि आपका ये नॉन ट्रेडेबल होता है। नॉन ट्रेडेबल का मतलब क्या होता है, नॉन ट्रेडेबल और ट्रेडेबल, इन दोनों का डिफरेंस ये होता है, ट्रेडेबल और नॉन ट्रेडेबल। यानी कि म्यूचुअल फंड या इंडेक्स फंड की हम बात करते हैं तो जब भी कभी आप इंडेक्स फंड में एस I P करते हैं, लमसम करते हैं, या म्यूचुअल फंड में लमसम करते हैं, एस I P करते हैं, तो आपके पास कोई कंट्रोल नहीं होता है। आपने चीज़ बाई कर ली तो वो आपके बिहाफ पर क्या होता है, फंड मैनेजर यूनिट्स बाई करता है, फंड मैनेजर, और वो end of the day buy करता है। यानी कि जब मार्केट खत्म हो जाता है, मार्केट साढ़े तीन बजे बंद हो जाता है, उसके बाद एक एन ए वी आती है, डेली एन ए वी रिलीज होती है उस पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड की, तब बाई की जाती है। लेकिन आप etf में क्या रहता है, ट्रेडेबल रहता है, यानी कि आप इसके अंदर सुबह खरीद सकते हो, साढ़े नौ बजे, सवा नौ बजे, तीन बजे, दो बजे, ढाई बजे, साढ़े तीन बजे खरीद सकते हो। यानी कि इसको आप अपने मन के मुताबिक कभी भी खरीद सकते हो, ठीक है ना। तो ये आपका इसके अंदर बेनिफिट हो जाता है, ठीक है जी। इसके अलावा जो अगला जो अगला डिफरेंस की बात करते हैं हम, वो है आपका एग्जिट लोड। यानी कि इसके अंदर एग्जिट लोड लगता है, चाहे वो इंडेक्स फंड हो चाहे म्यूचुअल फंड हो। इंडेक्स जो एग्जिट लोड होता है, एक साल से पहले पैसे को निकालते हैं, विड्रॉल करते हैं, तो एग्जिट लोड पे पॉइंट फाइव परसेंट की या एक परसेंट की पेनल्टी लग जाती है। ये डिफरेंट डिफरेंट म्यूचुअल फंड या डिफरेंट डिफरेंट इंडेक्स फंड होते हैं उन पर डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन etf के अंदर एग्जिट लोड कोई भी नहीं लगता है। आप आज के आज ही बाई कीजिए, आज ही सेल कर दीजिए, कोई आपको जो एग्जिट लोड होता है वो बिल्कुल नहीं देना पड़ेगा, ठीक है।
दूसरा जो मेजर डिफरेंस है कि म्यूचुअल फंड हो या फिर इंडेक्स फंड हो, ठीक है, इंडेक्स फंड है या फिर म्यूचुअल फंड है, दोनों के अंदर क्या रहता है कि हमें इसके अंदर डिप में बाई करने की फैसिलिटी नहीं मिलती है। डिप में मतलब कि आपका मार्केट कभी भी मार्केट एकदम से ऊपर तो नहीं जाता है, मार्केट कभी क्या करता है, ऊपर गया नीचे गया, ऊपर गया नीचे गया, तो हम इस जगह पे बाई कर सकें म्यूचुअल फंड या इंडेक्स फंड के अंदर हमें वो सुविधा नहीं मिलती है, ठीक है ना। जो फंड मैनेजर होता है तब बाई जब करता है वो उसी अपने अपने अकॉर्डिंग बाई कर लेता है। लेकिन etf में क्या रहता है कि हम अपने मुताबिक बाई कर सकते हैं। कैसे, इसको हम एक अच्छे एक अच्छे एग्जाम्पल समझ लेते हैं। मान लीजिए कोई शेयर का प्राइस है, स्टॉक है, मान लीजिए इस तरह चल रहा है, वो मान लीजिए ऐसे चल रहा है। तो जब म्यूचुअल फंड हम बाई करते हैं तो म्यूचुअल फंड में क्या रहता है कि पर्टिकुलर हमने डेट डिसाइड कर लिया, एक एस I P की हम डेट डिसाइड कर लेते हैं ना, चाहे इंडेक्स फंड में एस I P कर रहे हैं चाहे म्यूचुअल फंड में एस I P कर रहे हैं, कि हमें भैया दस तारीख को हमें हर महीने क्या करना है, पैसे का इन्वेस्ट करना है। तो अब दस तारीख को हर महीने चाहे मार्केट हाई हो चाहे लो हो, हमें बाई करना है, ठीक है ना, हम यूनिट को बाई करना है। तो यानी कि हम लोग क्या करते हैं कि एवरेज देखा जाए तो कभी हम यहाँ पे बाई कर रहे हैं, कभी यहाँ बाई कर रहे हैं, कभी यहाँ बाई कर रहे हैं, कभी यहाँ बाई कर रहे हैं, कुछ ऐसा चलता रहता है। किसमें, म्यूचुअल फंड और इंडेक्स फंड के अंदर जब हम एस I P डालते हैं तो। लेकिन etf में क्या रहता है कि etf में सारी जो कंडीशन होती है ना, सारा कुछ हमारे ऊपर होता है कि जब मार्केट गिरा होता है ना, नीचे गिरा हुआ होता है डाउनवर्ड में, तब हमें बाई करना होता है। यानी कि हमें मार्केट में etf के अंदर हमें कब बाई करना है, जब डिप होती है, जब डिप आती है मार्केट में तब हमें बाई करना है। यानी कि मार्केट जब भी गिर जाता है हमें यहाँ बाई करना है, यहाँ पे बाई करना है, यहाँ बाई करना है, यहाँ पे बाई करना है, यहाँ बाई करना है, यहाँ बाई करना है, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पे बाई करना है। तो आपको जब भी आप जब डिप में बाई करेंगे इस तरीके से, तो आपको यहाँ से एक दो परसेंट, तीन परसेंट, पाँच परसेंट का फ़ायदा आपको हमेशा मिलता रहेगा। तो ओवरऑल जब आप देखेंगे तो आपको दस, बीस, तीस परसेंट का आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा, ठीक है, जब पूरी साल के अंदर आप देखेंगे तो। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, etf के अंदर हम मोर बेनिफिट ले सकते हैं। अब मान लीजिए आपको हर महीने दस हज़ार रुपये etf में इन्वेस्ट कर रहे हैं, कितने, दस हज़ार रुपये आपको हर महीने etf में इन्वेस्ट करने हैं। तो आप क्या करेंगे कि आपको क्या करना है, आपको डिप में बाई करना है। आप वेट कीजिए, मार्केट जिस दिन टूटेगा आपको उस दिन बाई करने हैं। अब आप ये कहेंगे कि ये सबसे ज़्यादा नीचे है तो हम यहाँ पे बाई कर लेते हैं ना, हम यहाँ पे बाई क्यों करें। तो दोस्तों आपके पास सारा पैसा एक ही दिन नहीं हो सकता ना। अगर मैं आपको कहूँ कि आज मार्केट तीन परसेंट टूट गया है तो आज ही पैसा सारा लगा दीजिए, तो सारा पैसा आप आज ही कैसे लगा सकते हो? कि आप मान लीजिए सारा पैसा लगा भी दिया आपने एक लाख रुपए, तो आने वाले समय के अंदर अगले महीने जो आपकी अर्निंग होगी, कमाई होगी, तो उससे भी तो आप कुछ पैसा कमाओगे। तो वो धीमे धीमे पैसा क्या है, आपने दस हज़ार रुपये यहाँ लगा दिए, अगले महीने दस हज़ार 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 यहाँ लगा दिए। तो इस तरीके से आपको हर महीने मौके मिलेंगे इन्वेस्ट करने के लिए। तो etf में आपको इस तरह से इन्वेस्ट आप कर सकते हो। अब हम बात कर लेते हैं इस वीडियो के अंदर कि best etf, और etf को जब हम सेलेक्ट करते हैं तो हमें क्या क्या चीज़ देखनी चाहिए जिससे कि हम किसी गलत etf के अंदर ना फंस जाएं। तो देखिए, जब भी हम etf के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो सबसे पहले हम चलते हैं वहीं E T F में किस E T F में इन्वेस्ट करना है हमें और उसके बाद में क्या क्या चीज़ देखनी है, हम ये चीज़ बात कर लेते हैं और वो कौन कौन से E T F हैं जिसके अंदर आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहला जो मैं आपको बता रहा हूँ वो आपका है C P S E E T F। ये आई सी आई सी आई बैंक का E T F है, C P S E I T F है E T F। इसके अंदर आप देखेंगे, कभी भी आप E T F को जब इन्वेस्ट करते हैं किसी भी E T F के अंदर, तो आप तीन चीज़ें मुख्य तौर पे आप देखनी है बिल्कुल तरीके सही तरीके से कि उसका ए ओ एम कितना है, यानी कि असेट अंडर मैनेजमेंट, यानी कि एक सौ इकतालीस या दो सौ उनसठ करोड़ का क्या है फंड मैनेजमेंट है, यानी कि ए यू एम है। यानी कि इसका मतलब ये है कि इस E T F के अंदर बहुत सारे लोगों ने पैसा लगा रखा है, यानी कि अच्छा ही होगा तभी तो लगा रखा है पैसा। हो सकता है कि आपसे ज़्यादा लोगों ने रिसर्च कर करके इसमें पैसा लगाया है, यानी कि फंड ये E T F अच्छा है, इसे यहाँ पैसा लगा रखा है। दूसरा एक्सपेंस रेशियो देखिए हमेशा कि एक्सपेंस रेशियो कितना है, इसका एक्सपेंस रेशियो कम है कि नहीं है, ज़्यादा है। आप देखें इसका कितना zero point zero five percent, यानी कि ना के बराबर एक्सपेंस रेशियो है, ठीक है। तो अपना ए ओ एम देखना है, एक्सपेंस रेशियो देखना है। तीसरा देखना है कि इसका जो ट्रैकिंग एरर है, एरर है वेरी इंपॉर्टेंट ट्रैकिंग एरर है, वो कम होना चाहिए। देखिए कोई भी E T F होता है ना, उसके ये ये E T F क्या होता है, रेप्लिका होती है किसी इंडेक्स की। तो जिस इंडेक्स की रेप्लिका है, यानी कि कोई इंडेक्स आपका बीस परसेंट की ग्रोथ से बढ़ रहा है, तो ये उससे कि कितना पीछे चल रहा है या उससे कितना लैग कर रहा है, उसके E T F जो बेंचमार्क होता है उससे कितना लैग कर रहा है, तो ये ट्रैकिंग एरर जितना कम होता है पर्टिकुलर इस किसी भी E T F का, तो वो एक अच्छा E T F माना जाता है। और इससे अच्छी एक और इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, पहले आपकी ए ओ एम हो गई, एक्सपेंस रेशियो हो गया, ट्रैकिंग एरर हो गया। अब हम बात कर लेते हैं वॉल्यूम की, यानी कि जब भी कभी आप E T F चूज करते हैं तो आपको वॉल्यूम भी देखना है। वॉल्यूम अच्छा खासा वॉल्यूम होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने E T F बाई कर लिया, आपका E T F है, लेकिन अब बेचने की बारी आई, सेल करने की बारी आई तो मार्केट में कोई बायर ही नहीं है, आप कब बेच पाओगे? जब कोई बायर होगा तो बेच पाओगे। तो वॉल्यूम भी अच्छी खासी होनी चाहिए E T F के अंदर, तब हम क्या कर सकते हैं, तभी हमें क्या करना चाहिए, उसी E T F के अंदर ट्रेड करना चाहिए। तो पहला आपका हो गया C P S E E T F हो गया। सेकेंड E T F की मैं बात कर लेता हूं, तो वो है आपका S B I Nifty next fifty E T F। देखिए S B I Nifty next fifty E T F है, इसके अंदर हम बात कर लेते हैं। तो इसके अंदर आप देखेंगे पिछले एक साल के अंदर रिटर्न कितना मिला है हमें, तो पिछले एक साल के अंदर रिटर्न देखेंगे यहाँ पे पैंसठ परसेंट का रिटर्न मिला है, यानी कि एक साल के अंदर पैंसठ परसेंट रिटर्न आप समझ सकते हैं कितना रिटर्न होता है। और आप म्यूचुअल फंड से कंपेयर करेंगे तो आपको म्यूचुअल फंड से भी ज़्यादा यहाँ पे रिटर्न्स आपको मिल रहे हैं, ठीक है। पिछले पाँच साल की बात करेंगे तो पाँच साल में आपको रिटर्न कितना मिला है, एक सौ अठहत्तर परसेंट मिला है, देखिए, ठीक है जी। और इसका भी देख लीजिए, इसका जो एक्सपे जो ट्रैकिंग एरर है पॉइंट जीरो फाइव परसेंट है, यानी कि इसका ट्रैकिंग एरर और कम है। इसका एक्सपेंस रेशियो देखिए इतना है, इसका जो ए ओ एम है कितना है, पच्चीस सौ तिरपन पच्चीस सौ तेरह करोड़ का E T F है इसका, ठीक है, मतलब ए ओ एम है इसका। तो इस तरह से आप इसके अंदर भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। दूसरे की आप बात करें, तीसरे की बात करें तो तीसरा मेरा क्या है, तीसरा है मेरा Bharat twenty two E T F, Bharat twenty two E T F।
ठीक है जी। भारत बाईस E T F उसको देखेंगे तो इसका एक साल के अंदर रिटर्न कैसा रहा है इसको भी देख लेते हैं। तो एक साल के यानी कि वन ईयर का रिटर्न देखेंगे यहाँ पे यहाँ पे तो sixty nine point three five percent का रिटर्न है इसके अंदर। और पाँच साल का देखेंगे आप तो पाँच साल का यहाँ पे रिटर्न कितना है, वन नाइन्टी थ्री का परसेंट का रिटर्न है, यानी कि काफ़ी बेहतरीन रिटर्न दिए हैं। और इसका ए ओ एम कितना है, सत्रह हज़ार नौ सौ अड़तालीस करोड़ का ए ओ एम है और पॉइंट जीरो सेवन परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है और साथ में क्या है, ट्रैकिंग एरर का भी अवेलेबल नहीं है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं कि आप इन E T F का इस्तेमाल करके आप ट्रेड लेना स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। सीधी बात यह है कि देखिए, अगर आप थोड़ा सा एफर्ट लगाएंगे, आप म्यूचुअल फंड में क्या रहता है, आपका एफर्ट्स नहीं लगते हैं। आप लोग क्या कहते हैं, आपने एक बार पैसा इन्वेस्ट कर दिया, ठीक है, वो ऑटोमेटिक आपकी एस I P चलती रहेगी। लेकिन E T F के अंदर आप क्या कर सकते हैं, आपको हर महीने या डेली इन्वेस्ट भी करना है तो डेली इन्वेस्ट की मैं ऑलरेडी आपको एक स्ट्रेटेजी बता बता चुका हूं आपको कि डेली अगर E T F में पैसा डालना है तो कैसे डालना है, आप उस वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। वीडियो चैनल पर वीडियो सेक्शन में जाकर के E T F के मैंने तीन चार वीडियो बनाए हैं, तो उन सारे वीडियो को देख लीजिएगा तो आपको काफ़ी नॉलेज हो जाएगी, ठीक है। साथ में ही क्या करना है, अगर आपको हर महीने पैसा कुछ डालना है, आपको दस हज़ार या बीस हज़ार बीस हज़ार, तो जब भी मार्केट में गिरावट आती है उस गिरावट का इंतजार कीजिए, जैसे ही गिरावट आ जाती है मार्केट में E T F में पैसा लगा दीजिए। तो इस तरीके से आप म्यूचुअल फंड से ज़्यादा बेहतरीन रिटर्न प्राप्त कर सकते हैं E T F के अंदर। और कौन कौन से E T F को जब चूज़ करते हैं आप, कौन से best E T F हैं उसके अंदर आप देखेंगे तो आपको इन सारी चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए जो मैंने आपको बताई है कि उसका ए ओ एम कितना होना चाहिए, एक्सपेंस रेशियो कितना होना चाहिए, ट्रैकिंग एरर क्या होना चाहिए, वॉल्यूम क्या होना चाहिए। उसी के बेसिस पे आपको क्या है डिसाइड करना चाहिए कि हमें किस E T F के अंदर पैसा लगाना है या फिर नहीं लगाना है। हालांकि मैंने इसके ऊपर एक E T F का एक दूसरा भी वीडियो बनाया था कि हमें best E T F कौन से होते हैं जिनके अंदर हम प्रॉपर तरीके से इन्वेस्ट करें, तो उसमें किस तरीके से हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। यानी कि अगर हमें डेली इन्वेस्ट करना है, हर महीने मान लीजिए हमें बीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने हैं, तो बीस हज़ार को आपको एक ही दिन ना इन्वेस्ट करके आपको हर दिन कैसे इन्वेस्ट करना है, मैंने वो वाली स्ट्रेटेजी बताई है। तो उस वाले वीडियो को जरूर देखिएगा, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोगों के लिए, काफ़ी आपको उससे आपको क्या है जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों वीडियो समझ में आया हो, पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।